पूर्व मुखी घर में किचन के लिए दो सबसे अच्छी दिशाएं हैं. एक दक्षिन पूर्व, आगने ये कूर्ण, वास्त्व शास्त्र में ये दिशा अगनी देवता से जुड़ी है, जो खाना पकाने के लिए आवश्य कूर्जा का प्रतीक है. इस दिशा में किचन होने से घर में सकारात्म कूर्जा का प्रवाव बढ़ता है, स्वास्थे और सम्रिद्धी में व्रिद्धी होती है और परिवार में खुशाली आती है. किचन का मुख पूर्व या उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए. गैस स्टोव दक्षिन पूर्व दिशा में रखना चाहिए. सिन्क उत्तर पूर्व दिशा में रखना चाहिए. दो उत्तर पश्चिम वायव्यकून ये दिशा वायू देवता से जुड़ी है जो स्वचता और ताजगी का प्रतीक है. इस दिशा में किचन होने से घर में ताजगी का वातावरण रहता है और परिवार के सदस्यों का स्वास्थ्य अच्छा रहता है. किचन का मुख पूर्व या उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए. गैस स्टोव उत्तर पश्चिम दिशा में रखना चाहिये. सिंक उत्तर पूर्व दिशा में रखना चाहिए कुछ अन्य महत्वपूर्ण बाते किचिन में हमेशा स्वच्छता का ध्यान रखना चाहिए किचिन में भारी सामान रखने से बचना चाहिए किचन में रनवो का चुनाव करते समय हलके रनवो का उपयोग करना चाहिए किचन में अच्छी रोश्णी और हवा का प्रवा होना चाहिए इन दिशाओं के अलावा पूर्व मुखी घर में किचन के लिए कुछ अन्य विकल्ब भी है उत्तर पूर्व इशान कोन ये दिशा देवी लक्ष्मी से जुड़ी है जो धन और समृद्धी का प्रतीक है पश्चिम ये दिशा वरुन देवता से जुड़ी है जो जल देवता है इन दिशाओं में किचन बनाते समय कुछ सावधानिय बरतनी चाहिए उत्तर पूर्व इशा में किचन बनाते समय ध्यान रखे कि गैस स्टोव और सिंक एक दूसरे के सामने न हो पश्चिम इशा में किचन बनाते समय ध्यान रखे कि किचन का मुख पूर्व इशा की और न हो